दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel beyourmoneymanager और आपके फाइनेंशियल सफर को सुहाना बनाने से जुड़ी एक और जानकारी के साथ हाजिर हूं मैं यानी आपका मनी मित्र रजनीश कांत। दोस्तों पीपीएफ यानी पब्लिक प्रोविडेंट फंड, हिंदी में सार्वजनिक भविष्य निधि या लोक भविष्य लोक भविष्य निधि भी कहते हैं, लंबे समय तक सुरक्षित निवेश साधनों में पैसे लगाने वालों के लिए एक बेहतर विकल्प है। इसमें पैसा सुरक्षित रहता है, फर्जीवाड़े की कोई गुंजाइश इसमें नहीं रहती है, लेकिन इसकी मैच्योरिटी पीरियड या फिर लॉक इन पीरियड कर लीजिए वो पंद्रह साल है। हालांकि पंद्रह साल से पहले भी आप पैसे निकाल सकते हैं या फिर खाता बंद कर सकते हैं। तो क्या है खाता बंद करने या फिर मैच्योरिटी से पहले पैसे निकालने की शर्त, नियम और कितना पैसा निकाल सकते हैं, वो सब मैं आज आपको इस एपिसोड में बताने जा रहा हूं। तो समय से पहले अकाउंट बंद करना या पैसे निकालने की शर्त क्या है? पहले नियम यह था कि पंद्रह साल से पहले पीपीएफ अकाउंट बंद नहीं किया जा सकता है, लेकिन सरकार ने नियम बदल दिया है। तीन शर्तों पर समय से पहले खाता बंद किया जा सकता है या आंशिक पैसे निकाले जा सकते हैं। पहली शर्त, अकाउंट खोले हुए कम से कम पांच साल हुए हों। रकम का उपयोग अकाउंट होल्डर, उसके पेरेंट्स, बच्चे या पति अथवा पत्नी की किसी गंभीर बीमारी के इलाज के लिए किया जाना हो। रकम की निकासी का उद्देश्य उच्च शिक्षा हो। किसी गंभीर बीमारी की स्थिति में या बच्चों की उच्च शिक्षा के लिए पीपीएफ खाता पांच साल के बाद बंद कर सकते हैं या फिर आंशिक पैसे निकाल सकते हैं। पांच साल के बाद पीपीएफ खाते में जितना बैलेंस है उसका आधा पैसा निकालने की अनुमति। एक वित्त वर्ष में केवल एक बार ही आंशिक तौर पर पैसे निकालने की सुविधा है। उदाहरण से समझे, माना किसी शख्स ने 15 फरवरी 2013 को पीपीएफ खाता खुलवाया। इस मामले में खाता खुलवाने वाला शख्स वित्त वर्ष 2018-19 के बाद आंशिक तौर पर पैसे निकाल सकता है। समय से पैसे समय से पहले पैसे निकालने की प्रक्रिया क्या है? तो पोस्ट ऑफिस या बैंक में जहां खाता है वहां उपलब्ध फॉर्म सी जमा करना होगा। फॉर्म में खाता संख्या और निकाली जाने वाली राशि की जानकारी देनी होगी। फॉर्म पर एक राजस्व टिकट भी चिपकाना होगा। ठीक से भरे हुए फॉर्म सी के साथ साथ खाता धारक को पीपीएफ पासबुक भी जमा करने की जरूरत पड़ेगी। बैंक या डाकघर खाता खोलने की तारीख, निकासी के लिए पात्रता की जांच करेगा। अगर संबंधित खाताधारक पैसे निकालने के लिए पात्र रहेगा तो उसे कितना पैसा दिया जाना चाहिए, इसकी गणना की जाएगी। इसके बाद राशि ग्राहक के बैंक खाते में जमा की जाएगी या डीडी जारी किया जाएगा। ध्यान दें, पीपीएफ खाते से निकासी चाहे मैच्योरिटी पर हो या समय से पहले हुई हो, टैक्स फ्री होती है, यानी इनकम टैक्स नहीं देना होता है। आपको बता दूं कि हर साल डेढ़ लाख तक जमा करके आप इनकम टैक्स छूट पा सकते हैं पीपीएफ में।
तो दोस्तों, पीपीएफ से मैच्योरिटी से पहले पैसे कैसे निकालें, खाता कैसे बंद करें, ये नियम आपने जान लिया है। तो अगर आप पैसे निकालना चाहते हैं, खाता बंद करना चाहते हैं, तो आप इस एपिसोड को जरूर देखें, बार-बार देखें, कोई सवाल हो तो जरूर पूछे। तो बीयोरमनीमैनेजर में आज इतना ही, लेकिन अपने फाइनेंशियल सफर को सुहाना बनाने के लिए प्लीज देखते रहिए अपना YouTube channel beyourmoneymanager और पढ़ते रहिए Hindi financial blog beyourmoneymanager dot blogspot dot com. और हाँ, कृपया अपने इस यूट्यूब चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सवाल पूछना, सुझाव देना मत भूलिएगा। नमस्कार दोस्तों।